हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel academic excellence in school में। Day 37 की वर्कशीट को सॉल्व करते हैं। ये है एक एक नियम और प्रतिशत। ये नया पार्ट चालू हो रहा है, चलिए शुरू करते हैं। कीमत लिखें। नौ रुपये में एक एप्पल लिया है तो यहाँ पर है हमारे पास एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ एप्पल। तो नौ रुपये में एक एप्पल तो आठ एप्पल नौ गुणे आठ यानी बहत्तर रुपये का होगा। एक बाल्टी एक सौ पचहत्तर रुपये की है तो यहाँ पर मैंने पाँच बाल्टी ली है तो एक सौ पचहत्तर गुणा पाँच करूँगा तो मेरे पास आ जाएगा आठ सौ पचहत्तर रुपये। तो ये आठ सौ पचहत्तर रुपये खर्च करने के बाद इतनी बाल्टी आएंगी। एक व्यक्ति बारह दिन में कर रहा है तो चार व्यक्ति उसी काम को कितने दिन में करेंगे, तो बारह बटे चार करें तो यहाँ तीन दिन में, तीन दिन में यह काम फिनिश हो जाएगा। एक की कीमत लिखें। ये जो रुपए बहत्तर रुपए के एक दो तीन चार पाँच छः, छः कप हैं, तो एक की कीमत कितनी होगी, बहत्तर को छः से भाग करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा बारह रुपए, यानी बारह रुपए का एक कप है। टोटल छः कप का था बहत्तर रुपए। तीन सौ अस्सी रुपए की ये चार कैप है, एक दो तीन चार, पर्पल कैप तीन सौ अस्सी रुपए की चार कैप है। तो एक कैप का रेट क्या होगा, तीन सौ अस्सी बटे चार करेंगे तो ये आ जाएगा पंचानवे रुपये, नाइन्टी फाइव रुपये की एक कैप होगी। चौथा सवाल, काम को पूरा करने में लगने वाले समय को लिखें। अट्ठाईस घंटे में चार लोग अट्ठाईस घंटे में काम पूरा करते हैं। काम पूरा करने में लगने वाला समय बताएं जब एक व्यक्ति काम कर रहा है। तो मैं यहाँ पर बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ बता रहा हूँ। ये है मैन और ये है टाइम। चार लोग अट्ठाईस घंटे में काम को कर रहे हैं। एक व्यक्ति कितने दिन में करेगा, कितने समय में करेगा, तो मैंने लिख दिया एक्स। अब आप खुद सोचिए, चार लोग अट्ठाईस घंटे में कर रहे हैं तो एक व्यक्ति जाहिर सी बात है कि अट्ठाईस से ज़्यादा बढ़ेगा। तो जब भी ऐसा होगा कि दोनों ही केस में एक में घट रहा है एक में बढ़ रहा है, जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पे नीचे की तरफ जाएंगे तो घट रहा है संख्या, और यहाँ पे नीचे की तरफ जाएंगे तो बढ़ रहा है, यानी यहाँ पर इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है और यहाँ पर डिक्रीज हो रहा है। जब भी ऐसा होगा कि दो रिलेशंस आपस में एक इंक्रीज हो रही है और एक डिक्रीज हो रही है, तो हम इसको डायरेक्टली ऐसे इंटू करेंगे, four into a four into twenty eight is equal to one into x, मतलब एक्स, एक्स का मान हो जाएगा ट्वेंटी एट इंटू फोर करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास वन हंड्रेड ट्वेल्व आवर्स, यानी इस व्यक्ति को पूरा करने के लिए एक सौ बारह घंटे चाहिए। ये ध्यान रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ बढ़ रही है और एक चीज़ घट रही है। कीमत लिखें, तीन हज़ार छः सौ पचास रुपये के ये चार बैट हैं और एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बैट कितने के आएंगे। अब यहाँ पर ऐसा करते हैं, इसका मूल्य लिखते हैं। यहाँ पर है हमारा बैट और यहाँ पे है इसका रेट। तो हमने लिए हैं यहाँ पर चार बैट, रेट कितना है तीन हज़ार पाँच सौ साठ। अब यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात बैट हो जा रहे हैं, सात बैट हो जा रहे हैं, तो रेट कितना होगा आप खुद सोचिए। चार बैट हैं तो तीन हज़ार पाँच सौ साठ है, सात बैट होंगे तो तीन हज़ार पाँच सौ साठ से ज़्यादा ही होगा इसका रेट। मतलब अगर इस यहाँ से नीचे आने पे भी ये इंक्रीज हो रहा है और यहाँ से नीचे आने पे भी ये इंक्रीज हो रहा है। जब दोनों ही तरफ इंक्रीज हो रहा होता है तो हम इसे क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व करते हैं। यहाँ पर पहले हमने x ले लिया और ऐसे इसको सॉल्व करते हैं। तो आप सॉल्व करेंगे तो ये आएगा four x is equal to seven into three five six zero. X इधर ही रह जाएगा और ये आ जाएगा seven into three five six zero by four. इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास इस बॉक्स में आ जाएगा सिक्स टू थ्री ज़ीरो रुपये। तो इतने रुपए खर्च करने पड़ेंगे ये सारे बैट्स को लेने के लिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स को करते हैं। काम को पूरा करने में लगने वाले समय को लिखें। तो यहाँ पर छः लोग हैं जो अंठानवे घंटे में काम कर रहे हैं। तो छः लोग हैं और ये छियानवे घंटे में काम कर रहे हैं। ठीक ऐसे ही ये आठ लोग मिलके इस काम को कितने घंटे में करेंगे। तो मैंने मान लिया एक्स। छः लोग में अंठानवे घंटे लग रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आठ लोग करेंगे तो ये काम कम होगा। तो आप देखेंगे कि इस तरफ को यह इंक्रीज हो रहा है और इधर को यह डिक्रीज होगा। तो जब भी इंक्रीज डिक्रीज आमने सामने होता है तो हम आमने सामने ही इसको इंटू कर लेते हैं। इसका मतलब ये है कि छः इंटू छियानवे जो होगा वो एट इंटू एक्स के बराबर होगा और एक्स को सॉल्व करने के लिए हम छः इंटू छियानवे के नीचे एट लेके आएंगे। जब हम ऐसा करेंगे तो एट को इससे डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेल्व और ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू आवर्स। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्कशीट है, मैंने बहुत स्लो करके समझाने की पूरी कोशिश की है। अगर आपको फिर भी नहीं समझ में आएगा एक एक नियम का सिद्धांत या इसके प्रतिशत, तो फिर मैं आपको दोबारा भी समझा दूंगा। थैंक यू. अगली वर्कशीट को सॉल्व करते हैं।